असलाम लेकूम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग आज हम बनाएंगे बीफ कोफटा करी इसके लिए हमें प्यास चाहिए प्यास हम दो अदद मीडियम साइस की लेंगे और इसे हम चौपर में डालेंगे लहसन के जवे हम लेंगे तीन से चार अदद इसे भी हम चौपर में डालेंगे जिंजर, यह निगे अद्रक हमें चाहिए एक इंच का टुकड़ा इसे भी हम स्लाइस में कट करके इसी में शामिल कर देंगे हरी मिर्चे हमें चाहिए दो से तीन अदद इसे भी हम इस तरह मोटा मोटा काटके इसमें डाल लेंगे हरा धनिया हमें चाहिए टूटू थी टेबल स्पून भर के ये भी हम इसी में शामिल कर लेंगे और इसे हम अच्छे से चाप कर लेंगे अगर आपके पास चापर नहीं है तो आप हरा धनिया और हरी मिर्चे को अहरी मिर्चो को आप बारीक काट ले चुरी की मदद से और जो प्यास अद्रक और लेसन है तो इसे आप कदुकश की मदद से कदुकश कर ले मकसद इसे सिर्फ बारीक करना है यह आप देख सकती है कि अच्छे से यह बारीक हो गया है अब हम इसमें कीमा एट करेंगे, मैं यहाँ पे 500 g बीफ का कीमा यूज़ कर रही हूँ और मैं यह बात बताती जाओं कि आप फ्रेश कीमा यूज़ करें जो कि होममेट हो और अगर आप बाजार से भी लाएं तो ताजा बनाया हुआ आप खरीदें ताजा बना हुआ आप इसमें यूज़ करें इसमें हम 3 टेबल स्पून भर के भुने वे चन्नों का पाउडर डालेंगे बुटा हुआ धनिया डालेंगे वन एड़ टी स्पून हम इसमें भुणा हुआ और खुटा हुआ जीरा एड़ करेंगे गरा मसाला यह भी ताजा ग्राइन किया हुआ है यह मिसमें डालेंगे टू टी स्पून है वुट है टो सोलख मिर्च का पौडर हम इसमें डालेंगे वर्टेBAWLब स्पून अगर को कब मिर्च से पसंड हूँ तौ आप हरी मिर्चे और सोलख मिर्च मिर्चे अपनी टेस्टिяс के साफ से इड़ेस्ट कर सकती है घीं हमाइट करेंगे बन्हें सक्सक्न Mississippi इससे कौफत एक अदत हम इसमें अंडा एड़ करेंगे अब हम इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे फिर से हमने इसे इसी तरह चॉप कर लेना है अगर आपके पास चॉप पर नहीं है तो बारी कीमा आप लें जो के दो बार मशीन से निकला हुआ हो और इसी तरह सारी चीजहें शामिल करके आप इसी तरह का मिक्स्टर बनादें अच्छे से गून ले तो यह मिक्स्टर आपका बन जाएगा यह मिक्सर हमारा तियार है अगर बहुत ज्यादा नारम हो रहा हो मिक्सर तो आप इसे 15-20 मिनिट के लिए फ्रिज में रख दें और इसके बाद आप इसके कोफते बना सकती है यह इस तरह करके अब हम इसके कोफते बनाएंगे चोटे या बड़े या अपने मर्जी के साब से बना लें मैं हमें थोड़े मीडियम साइज के बना रही हूँ हाथों पर पानी लगाते हुए इस तरह करके हम मीडियम साइज के कोफते बना लेंगे सारे कौफते इसी तरह बिना क्रेक्स के दबा दबाकर हमने बना लेने हैं और इसे हमने फ्रिज में रख लेना है अब हम इसके लिए करी बनाएंगे करी बनाने के लिए हम एक पॉट लेंगे और इसमें हम तक्रीबन आधा कप ऑईल डालेंगे तीन से चार हम अहरी लाइची इसमें तोड़के डालेंगे हलका सा फ्राय करेंगे और इसके बाद हम इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ करेंगे एक टेबल स्पून भरके हमने इसमें अद्रक और लेसन का पेस्ट एड़ कर लेना है अच्छे से हमने इसे भून लेना है अब हम इसमें टोमेटो प्यूरी एड़ करेंगे तीन अदद मीडियम साइज के टोमाटर मैंने लिए जिसे मैंने ब्लैंड कर लिया है बिना पानी के इसमें हम नमक एट करेंगे वन टी स्पून टेस्ट के साफ से आप एड़्जस्ट कर लें सुख मिच्च का पाउडर इसमें हम डालेंगे टू टी स्पून या पर टेस्ट के साफ से यह भी आप एड़्जस्ट कर लें हल्दी पाउडर हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून धर्णिया पावडर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून जीरा पावडर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून अब हम इसे अच्छे से भूनेंगे साथी मैं यहां पर वन टीजपून भर के देगी लाल मिर्च या पर कश्मीरी मिर्चे जिसे कहते हैं तो वो मैं इसमें वन टीजपून एट करूंगी इसे बहुत ही अछा सा कलर आता है ग्रेवी का अच्छे से हम इसे फराइ करेंगे इसे हमने फ्राइ करने के लिए छोड़ देना है जब तक कि मसाला अच्छे से भुन जाए और जो टमाटर है जो हमने इसमें टमाटर प्यूरी एड़ की है तो इसका पानी अच्छे से खुश्क होना चाहिए और इसका अलग हो जाना चाहिए अब हम एक ब्लेंडर लेंगे ब इसमें हम ब्राउन कीवी प्याज एड़ करेंगे एक अदत लाग साइस प्याज मेने ब्राउन कर ली है बहुत ज्यादा ब्राउन नहीं करना अगर बहुत ज्यादा ब्राउन करेंगे तो ग्रेवी अच्छी नहीं बनेगी इसका हम पेस्ट बना लेंगे यह आप देख सकत का वहम इसमें एड़ करेंगे सारा और अछे से हमने इसे भून लेना है अब हमने मसाले को तक्रीबान आण से दस मिनट के लिए भून ना है पहले के तीन से चार pinnt हमने इसे ऐसे भून अब हम इसे ढग कर रखेंगे और इसके बाद हम इसे फिर से भूनते जाएंगे आठ से दस मिनट लगते हैं मसाला भूनने में अगर नीचे लग रहा हो ताप इसमें थोड़ा सा पानी भी एड कर सकती हैं लेकिन यह है कि जितना अच्छा आप मसाला भूनेंगी तो उतने ही अच्छे इसकी ग्रेवी बनेगी करी बहुत ही जबरदस बनेगी नमक हम इसमें एड़ेस्ट कर सकते हैं अपने टेस्ट के साब से इस टेज़ पर मैं इसमें थोड़ा सा भूना हुआ और कोटा हुआ जीरा मजीद एड करें हूँ हाफ टी स्पून में यहां पे इसमें भूना हुआ है और इसका पौडर मैंने बना कर इसमें एड़ कर लिया है अब हम फिरस से कोफते निकाल कर इसमें एड़ करेंगे मसाला हमारा अच्छे से त्यार हो गया है और इसका अलग हो गया है कोफते हम इसमें रखेंगे और इसके बाद कोफतों को हमने बिल्कुल इसमें चमच नहीं चलाना कपड़ी की मदच से हमने देच या जिसमें भी आप इसे पका रही हो याद रखिए कि एक तो खुले-मूवाली देच्की कढ़ाई कुछ भी हो आप खुले-मूवाली ले एर इस तरह करके पकड के आप इसको ऐसे हिलाएं इस तरह करके आपने इसको हिला लेना है और प्री पहले के 5-6 मिनट पहले के 5-6 मिनट हमने इसे ऐसे ही ढख कर हलकी आँच पर कुक कर लेना है पांच से छे मिनट हो चुके हैं अब हम इसमें उबलता हुआ पानी एड़ करेंगे एक गलास मैं यहां पेस में उबलता हुआ पानी एड़ करी हूँ और हलका हलका सा मिस्तर करके इसमें चम्मत चला लेंगे बहुत ही हलका सा कौफ्ता को हम टर्न कर लेंगे हलके हलके से इसरा करके और अब हम इसे ढग कर 10 मिनट के लिए पकाएंगे 10 मिनट हो चुके हैं ग्रेवी हमारी रेडी है आपको जितनी ग्रेवी पसंद हो आप उतनी ग्रेवी रख सकते हैं आखिर में हम इसके उपर 1.5 टी स्पून गरम मसाला एड़ करेंगे भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा मैं यहां पे इसमें थोड़ा सा फिर से एड़ करी हूँ वन बाई 4 टी स्पून यह आपके टेस्ट पर डिपेढ़ना है अगर आपको बहुत ज़्यादा नहीं पसंद तो आप इसे एवाइड कर सकती है आप मत डाले इसमें हम फैनिग्रीक लीव्स यानिके मेथी डालेंगे खुशक मेथी जिसे कहते है कसूरी मेथी वह हम इसमें वन टी स्पून डालेंगे और इसको बिलकुल हलकी आँच पर पांच मेंट के लिए दम पर रखके छोड़ द जनिया डाला है तो आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर आपको कोई भी क्वेस्टन करना हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकती है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थेंक्यू फॉर जब बॉझस